किराडू प्राचीन मंदिर आपको बता दें कि किराडू का मंदिर बार्मेर जिले 43 किलोमीटर दूर हाथमा गाउं में स्थित है दक्षिन भारतिय शेली में बना किराडू का मंदिर अपनी स्थापत्य कला के लिए प्रसिद है कहा जाता है कि इस मंदिर में कई राजदफन हैं कई ऐसी मान्यताएं हैं और कहते हैं कि इस जगहों पर भूत रहते हैं या किसी प्रकार की आत्माएं प्रचर करती हैं साथ ही इस मंदर के लिए ये भी कथा प्रचलित है कि शाम होने के बाद यहां जो भी ठहरता है वो पत्थर का बन जाता है. स्थानिय लोगों की माने तो एक सादू के श्राप ने इस मंदर को पत्थरों की नगरी में बदल दिया, जिसके बाद इस मंदिर में सूर्यास्त के बाद यहां पर कोई भी नहीं रुकता है इसी डर के चलते है पूरा क्षेतर विरान हो जाता है इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि कई सालों पहले यहां एक सादू अपने शिश्य के साथ रहता था एक बार बह भिक्षा के ये कहीं गया था उसने अपने शिष्य को इस भरोसे आश्रम में ही छोड़ा था कि गाउंवाले उसकी सेवा ठीक उसी प्रकार करेंगे जैसे वो उसकी करते हैं लेकिन ऐसा हुआ नहीं और की कारण शिष्य की तबियत खराब हो गई और वो बहुत कमजोर हो गया सादू शिष्य को बीमार देखकर बहुत प्रोधित हुआ और प्रोध धाकर कहा कि जिस थान के निवासियों में दया और करुणा की भावना नहो वहां जीवन का क्या मतलब ये कवकर कहा कि आज से इस गाउं के सभी लोग पत्थर के हो जाएं और पूरा गाउं बरबाद और तहस नहस हो जाए इसी कारण ये पुरा गाउं तहस नहस हो गया था